फ्रेंड्स, मैं चंदन स्वागत करता हूं आपका Technical gyan sikhte raho यूट्यूब चैनल पे। इस video में मैं आपको बताऊंगा कि Samsung mobile में recycle bin Kaise off Karen. फ्रेंड्स, होता क्या है कि जब भी आप अपने Samsung mobile से कोई भी फोटो या वीडियो को आप डिलीट करते हैं तो डिलीट करते time move to recycle bin का ऑप्शन आ जाता है और जब मूव टू recycle bin के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो वो आपके गैलरी से भले ही डिलीट हो जाता है, लेकिन आपके मोबाइल से डिलीट नहीं होता है, वो आपके मोबाइल के recycle bin में चला जाता है और तीस दिन तक recycle bin में रहता है, तीस दिन के बाद हमेशा के लिए डिलीट होता है। तो अगर जो आप चाहते हैं कि डिलीट करते time move to recycle bin का ऑप्शन नहीं आए, recycle bin में नहीं जाए, डिलीट किया हुआ डायरेक्ट मोबाइल से ही हमेशा के लिए डिलीट हो जाए, तो उसके लिए आप अपने Samsung mobile में recycle bin को ऑफ कर सकते हैं। तो इस video में मैं आपको यह बताऊंगा कि Samsung mobile में recycle bin Kaise off कर सकते हैं। तो उसके लिए आप अपने Samsung mobile का गैलरी ओपन कर लीजिए और उसके बाद नीचे साइड राइट साइड कोने तरफ आप यहाँ इस थ्री लाइन पर क्लिक करिए और उसके बाद आपको यहाँ सेटिंग्स का ऑप्शन मिलेगा, तो आप यहाँ सेटिंग्स के ऑप्शन पर क्लिक करिए और उसके बाद आपको यहाँ recycle bin का ऑप्शन मिल जाएगा। तो देख सकते हैं ये अभी ऑन है, इसीलिए डिलीट करते time move to recycle bin का ऑप्शन आता है और उस पर क्लिक करने के बाद recycle bin में चला जाता है। तो इसको आप ऑफ कर लीजिए। ऑफ करने के लिए आप यहाँ इस बटन पर क्लिक करिए और उसके बाद आपको यहाँ टर्न ऑफ का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आप यहाँ टर्न ऑफ के ऑप्शन पर क्लिक करिए। तो जैसे इतना कर देंगे उसके बाद recycle bin जो है वो आपके मोबाइल में ऑफ हो जाएगा और पहले से जो जो भी फोटो या वीडियो recycle bin में था वो भी डिलीट हो जाएगा हमेशा के लिए। तो जैसे अब मैं recycle bin off कर दिया, अब मैं कुछ भी डिलीट करूँगा तो डायरेक्ट डिलीट हो जाएगा, मूव टू recycle bin का ऑप्शन नहीं आएगा। जैसे मैं इसको मैं डिलीट करता हूँ, डिलीट पर क्लिक किया और यहाँ डिलीट का ऑप्शन आ गया, मूव टू recycle bin का ऑप्शन नहीं आया। अब मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो परमानेंटली मोबाइल से डिलीट हो चुका है। तो इस तरह से आप Samsung mobile में recycle bin को ऑफ कर सकते हैं।